ट्रिपल वन, ठीक है, जॉइंट अरेंजमेंट्स, जॉइंट अरेंजमेंट्स कर रहे हैं, ठीक है। चलो अब इसमें ना आपको मैं सिंपल सी बात समझाने का ट्राई करता हूँ, फटाफट से समझने का ट्राई करना मैं क्या बता रहा हूँ, ठीक है। एकदम समरी फॉर्म में आपको रिवाइज करवाता हूँ क्या होता है ये। इधर देखो, इधर ट्रिपल वन के अंदर होता है जॉइंट अरेंजमेंट्स, ठीक है। जॉइंट अरेंजमेंट का मतलब क्या होता है, जिधर होती है टू और more parties and there should be unanimous decision making, unanimous decision making, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखना। अब जॉइंट अरेंजमेंट दो तरह का होता है, एक होता है जॉइंट ऑपरेशन, एक होता है जॉइंट वेंचर, ठीक है। अब जॉइंट ऑपरेशन कब होता है, अगर कोई भी, अगर कोई भी सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं है, मतलब दोनों पार्टी के बीच में ऑपरेशन में आए लेकिन कोई सेपरेट लीगल एंटिटी फॉर्म नहीं किया, जॉइंट ऑपरेशन। दूसरा, अगर सेपरेट लीगल एंटिटी फॉर्म किया लेकिन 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 उनके राइट्स और ऑब्लिगेशंस इंडिविजुअल असेट्स लायबिलिटीज के अंदर है, rights and obligations individual asset liability में है, जॉइंट ऑपरेशन। तीसरा, अगर सेपरेट लीगल एंटिटी फॉर्म किया और, और इसका जो भी आउटपुट है, जॉइंट ऑपरेशन, जॉइंट अरेंजमेंट का जो भी आउटपुट है, it is only for the parties, मतलब ये जो दो लोग इन्वॉल्व है, दो या तीन लोग इन्वॉल्व है, इसका जो भी आउटपुट है वो सिर्फ इन्हीं पार्टी के लिए है। फॉर एग्जाम्पल ऑपरेशन में लोग पाइपलाइन बिल्ड कर रहे हैं, कोई असेट बिल्ड कर रहे हैं, और वो असेट का आउटपुट सिर्फ इन लोग ही यूज करने वाले हैं, ऑपरेशन, ठीक है। वेंचर में क्या होता है, अगर आपने सेपरेट लीगल एंटिटी फॉर्म किया है प्लस, प्लस इनका जो राइट्स एंड ऑब्लिगेशंस है it is in the net assets of the arrangement, अगर इनका हिस्सा नेट असेट के अंदर है तो उसको बोलते हैं वेंचर। क्या बोलते हैं उसको? वेंचर। क्लियर है वाला पार्ट? ठीक है। अगर अब ऑपरेशन या वेंचर का बेसिक डेफिनेशन हो गया, तो ऑपरेशन क्या हो गया तीन डेफिनेशन, वेंचर का हो गया एक डेफिनेशन। अब एक और चीज सुनना, ये जो तीसरा पार्ट है इसका थोड़े डिटेलिंग में जा रहा हूं। अगर सेपरेट लीगल एंटिटी है और मैंने क्या बताया, जो अरेंजमेंट का आउटपुट है it is only for the own parties, जो पार्टीज ऑपरेशन के उन वाले पार्टीज के लिए तो ऑपरेशन होगा। अब इसमें ना दो केस है। फॉर एग्जांपल एक कंपनी है एके लिमिटेड है ना, और एक कंपनी है लेट्स से, um, एस सी लिमिटेड। ये दोनों मिलके आए, इन्होंने बनाया एसी लिमिटेड, दोनों ने मिलके एसी लिमिटेड बनाया। अब ये नया कंपनी फॉर्म किया, अब ये नया कंपनी का जो भी आउटपुट है, जो भी आउटपुट है ये सिर्फ इन दोनों लोग यूज कर रहे हैं, बराबर, तो इसको बोलते हैं जॉइंट ऑपरेशन। अब कभी-कभी क्वेश्चन पता है क्या बोलता है, बोलता है अगर ये कंपनी का आउटपुट किसी थर्ड पार्टी को भी सेल हो जाए अगर ये कंपनी का आउटपुट किसी थर्ड पार्टी को भी सेल हो रहा हो तो क्या ये ऑपरेशन होगा, वेंचर होगा? तो ऐसे केस में ये वेंचर होगा, पहला चीज। दूसरा चीज, अगर इसका आउटपुट थर्ड पार्टी को सेल नहीं हो रहा है, है ना, इसका आउटपुट जो है वो एके और एससी को ही जा रहा है, वो एके और एससी को ही जा रहा है। अब एससी और एके को जाने के बाद ये दोनों अपने अपने कस्टमर को बेच रहे हैं, ये दोनों अपने अपने कस्टमर को बेच रहे हैं, तो उस केस में एक बार जॉइंट अरेंजमेंट से आउटपुट चला गया, उसके बाद ये लोग कुछ भी करो वो इनकी मर्जी है। मैं बोलूं ऑपरेशन से तो जो आउटपुट है वो सिर्फ इन पार्टी को गया है, तो ये ऑपरेशन ही होगा, ध्यान रखना, बराबर। तो जब वो कहता है ना कि इसका आउटपुट, इसका जो आउटपुट है it should only be for the parties, तो ये जो नया कंपनी है ये किसी और को नहीं बेच सकता। एक बार इन्होंने इनको ट्रांसफर कर दिया पार्टीज को, पार्टीज को खुद पिए या किसी और को दे, कुछ फर्क नहीं पड़ता है भाई, ऑपरेशन ही होगा। लेकिन अगर यही नया वाला कंपनी किसी थर्ड पार्टी को सेल कर रहा होता तो ये वेंचर हो जाता फिर। समझा मैंने क्या बोला, है ना, ठीक है बस। तो ये ऑपरेशन वेंचर का डेफिनेशन हो गया। अब वेंचर का अकाउंटिंग कैसे करना है, इसका accounting as per IND AS 28 equity method में होता है, इक्विटी मेथड में वेंचर का। ऑपरेशन का अकाउंटिंग कैसे होता है, ऑपरेशन का अकाउंटिंग होता है एज पर IND AS 111, जिधर हम करते हैं proportional consolidation. What is the meaning of proportional consolidation? हर एक पार्टी सिर्फ अपना हिस्सा रिकॉर्ड करता है, हर एक पार्टी सिर्फ और सिर्फ क्या करता है, अपना हिस्सा रिकॉर्ड करता है। क्या तुमको समझ में आया मैंने क्या बोला? क्या तुमको समझ पड़ा मैंने क्या बोला ये चीज? क्या तुम इतना याद कर लोगे जितना मैंने बताया? ये एक चीज है, परफेक्ट। ये IND AS 111 के सारे कंसेप्ट खत्म हो गए, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चंस पे। अब क्वेश्चन कौन से करने हैं, मेरी बात ध्यान से सुनना। मैं आपको 2 से 3 क्वेश्चन बताऊंगा, उतने करके चले जाना। और स्पेसिफिकली बता रहा हूं, 111 से एक क्वेश्चन जो है लगता है मुझे आ सकता है, और वो क्वेश्चन बताऊंगा, ध्यान से, ध्यान से सुनना वो कौन सा क्वेश्चन है, ठीक है। एक तो क्वेश्चन जो आपको करके जाना है वो है, एक है 23 और 24 वाला क्वेश्चन, ये मैं करवाऊंगा आपको, ठीक है, ये बाद में करवाता हूं। उसके अलावा एक क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, है ना, एक क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25। अब एक क्वेश्चन नंबर 25 है, फटाफट से अपन देख लेते हैं क्या बोलते हैं, सुन लेना। बोलते हैं एक अल्फा लिमिटेड है और एक गामा लिमिटेड है, जॉइंट कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं और जॉइंट ऑपरेशन है। जब इन्होंने खुद बोल दिया जॉइंट ऑपरेशन है तो जॉइंट ऑपरेशन है, भाई ने बोला ऑपरेशन है मतलब ऑपरेशन है, कहानी खत्म। आगे फिर बोलता है कि इन्होंने कंस्ट्रक्शन वगैरह शुरू किया, सॉरी कंस्ट्रक्शन खत्म हो गया, कोई बिल्डिंग बना रहे थे, थर्टीएथ सितंबर को खत्म हो गया। आगे अब उसके लिए उन्होंने बोरिंग कॉस्ट वगैरह लिया, तो थर्टीएथ सितंबर तक का बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज करोगे, बाकी बोरिंग कॉस्ट प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा। उसके अलावा इन्होंने और क्या किया है, इन्होंने, अ, कंस्ट्रक्शन में लगा फोर्टी सी आर, ठीक है, लोन का इंटरेस्ट वगैरह बताया हुआ है और मेंटेनेंस वगैरह भी किया हुआ है, मेंटेनेंस जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस। अब करना क्या है, वो बोलते हैं the company has recorded the entire amount as investment in joint venture. पहले खुद बोलते हैं ऑपरेशन है, फिर बोलते हैं वेंचर की तरह रिकॉर्ड किया है। क्या ये सही है, क्या ये गलत है? It is an incorrect treatment, correct नहीं है। अगर ऑपरेशन है तो प्रोपोर्शनल कंसोलिडेशन करना होता है। What is the meaning of proportional consolidation? हर पार्टी अपना अपना हिस्सा रिकॉर्ड करेगा। इसका मतलब अल्फा हो या गामा, अगर उनका हिस्सा इक्वल है तो वो सिर्फ अपना फिफ्टी परसेंट रिकॉर्ड करेंगे। सर कैसे रिकॉर्ड करेंगे जरा बताओ, तो आपको सिखाता हूँ कैसे रिकॉर्ड करेंगे। रुको पहले एक गरीब हटाइए इसको और मैं आपको सोल्यूशन दिखाता हूँ इसका शानदार। इधर इधर आ जाओ, मेरे ख्याल से ये रहा। यस देखो, जैसे पीपी कंस्ट्रक्ट किया फोर्टी सी आर का, छह महीने का इंटरेस्ट कैपिटलाइज किया पॉइंट फाइव का, टोटल पीपी इतना हो गया। पीपी बटेगा दो लोग में, अल्फा और गामा फिफ्टी फिफ्टी परसेंट बराबर। उसके बाद छह महीना करोगे डिप्रिशिएट, तो डिप्रिशिएशन भी जाएगा दो लोग में, अल्फा गामा के अंदर। अच्छा, डिप्रिशिएशन भी क्या दोनों के अंदर। उसके अलावा छह महीने का इंटरेस्ट हमने कैपिटलाइज किया था ना, बाकी छह महीने का इंटरेस्ट प्रॉफिट लॉस में वो भी अल्फा फिफ्टी परसेंट रिकॉर्ड करेगा, गामा फिफ्टी परसेंट रिकॉर्ड करेगा, और जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो दोनों फिफ्टी फिफ्टी परसेंट रिकॉर्ड कर लेंगे। सिंपल। एग्जाम में आप इसको स्टेटमेंट फॉर्म में प्रेजेंट कर देना बस, ऐसा एरो मार के मत करना, स्टेटमेंट फॉर्म में प्रेजेंट कर देना बस एग्जाम के अंदर। ये आपका हो गया बेसिक सा क्वेश्चन, ठीक है। तो पहले बता देना कि इन्होंने जो किया है वो इनकरेक्ट है, दोनों का डेफिनेशन दे देना और बस सॉल्व कर देना इसको, सिंपल। क्लियर है यहाँ तक? पहला चीज, ये एक क्वेश्चन था जो काम का है। उसके अलावा एक जो क्वेश्चन है वो बड़ा शानदार क्वेश्चन है और वो क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, and that is question number two, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? आईसीएआई को, आईसीएआई चाहता है कि वो ऐसे टाइप के क्वेश्चन पूछे, ठीक है। वो बत-, पूछेगा तुमसे, बताओ ये जॉइंट ऑपरेशन है कि जॉइंट वेंचर है। तुम समझ रहे हो क्या? जॉइंट ऑपरेशन है कि जॉइंट वेंचर है, वो ये पूछेगा तुमसे, ठीक है। तो अब वो ऐसे छह केसेस दिया हुआ अपने को, नहीं छह केस दिया हुआ है, हाँ छह केस। तो हर एक केस में अपने को पूछेगा ऑपरेशन है कि वेंचर है। तो फटाफट से मैं क्विकली आपको रिवाइज करवाता हूँ क्या करना है इसके अंदर। तो पहला वाला केस है, पहले वाले केस में देखो क्या बोलता है, दो और मोर पार्टी है लेकिन यूनानिमस डिसीजन मेकिंग ही नहीं है, तो ऑपरेशन या वें-, वेंचर छोड़ो, ये जॉइंट अरेंजमेंट ही नहीं है, क्योंकि ऑपरेशन या वेंचर होने के लिए पहले वो जॉइंट अरेंजमेंट होना चाहिए।
जब वो जॉइंट अरेंजमेंट ही नहीं है तो ऑपरेशन ऑफ वेंचर की बात तो करना ही मत, पहली चीज, बराबर। उसके बाद दूसरा पार्ट वो बोलता है दोनों जॉइंटली कंट्रोल करते हैं लेकिन कोई सेपरेट एंटिटी फॉर्म नहीं किया हुआ है, तो ऑपरेशन होगा। तीसरा पार्ट बोलता है सेपरेट एंटिटी फॉर्म किया है लेकिन ये नहीं बोला है कि उनका हिस्सा नेट असेट में है या इंडिविजुअल असेट लायबिलिटी में है, तो वो बोलेगा डिपेंड्स, अगर नेट असेट में हिस्सा होगा तो वेंचर होगा, इंडिविजुअल असेट लायबिलिटी में हिस्सा होगा तो ऑपरेशन होगा। फोर्थ वाला जो पार्ट है, फोर्थ वाले में बोलता है कि इन्होंने एक नया नया कंपनी फॉर्म किया और इसका जो आउटपुट है, इसका जो आउटपुट है वो थर्ड पार्टी को नहीं बेच सकते मेरे ख्याल से। तो अगर थर्ड पार्टी को आप नहीं बेच सकते आउटपुट तो मेरे ख्याल से it will be joint operation if I am not wrong, बराबर, it will be joint operation. फिर आता है फिफ्थ वाला पार्ट। फिफ्थ वाला पार्ट बोलता है कि joint arrangement entity is not obliged to sell the output to X and Y but was able to sell the output third parties. मतलब जो नया कंपनी फॉर्म किया, याद है एसी लिमिटेड फॉर्म किया था, वो एसी लिमिटेड थर्ड पार्टी को भी सेल कर रहा है। जब आप थर्ड पार्टी को भी सेल कर रहे हो तो फिर तो ये वेंचर हो जाएगा, बराबर। उसके अलावा सिक्स्थ वाला पॉइंट वो बोलता है, सिक्स्थ वाले केस में ये जो नया कंपनी है ये थर्ड पार्टी को सेल नहीं करेगा, ये नया कंपनी अपने ही वेंचर्स को देगा सिर्फ, बराबर, यही अपने ही पार्टीज को देगा। ये पार्टी बाद में जाके किसी और को बेचेगी, तो पार्टी बेचे या कुछ भी करे क्या फर्क पड़ता है, पार्टी बेच सकते किसी और को, तो ये रहेगा जॉइंट ऑपरेशन, ध्यान रखना। इसका आंसर जब आप पढ़ोगे ना तो आईसीआई ना जंबल द वर्ड्स किया हुआ है, आईसीआई ने ना फिफ्थ का आंसर सिक्स्थ में लिखा हुआ है, सिक्स्थ का आंसर फिफ्थ में लिखा हुआ है, तो बस वो ध्यान रखना, ठीक है। तो आईसी मतलब आईसीआई के इसमें फिफ्थ वाला आंसर सिक्स्थ होना चाहिए, सिक्स्थ वाला आंसर फिफ्थ होना चाहिए, बस उतना ध्यान रखना। ये तो मैंने आपको सिर्फ रिवाइज करवाया है, ये रिवीजन उनको समझा रहेगा जिनको पहले आता है थोड़ा जॉइंट अरेंजमेंट वगैरह, जो आज पहली बार मेरे साथ पढ़ रहे हैं ना, प्लीज ये क्वेश्चन करके चले जाना। हर केस का एक एक मार्क, छह मार्क का क्वेश्चन आ सकता है भाई साहब, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये आपको दो क्वेश्चन मैंने करवाए। अब आता है एक और क्वेश्चन जो मैंने आपको करवाना है मुझे, 23 एंड 24, ठीक है। अब ये क्वेश्चन क्या बोलता है, ध्यान से सुनना। बोलता है एक पार्टी है ए लिमिटेड, है ना, उसके पास 60% स्टेक था ऑपरेशन के अंदर, ठीक है, और बैलेंस 40% किसी और पार्टी के पास था। मतलब एक जॉइंट ऑपरेशन है, उसका 60% ए के पास है और 40% अदर के पास है, अदर्स के पास है, ठीक है। आगे बोलता है A has contributed an asset to it to the joint operation. तो बोलता है ये जो ए है, ए ने कोई सेल किया है जॉइंट ऑपरेशन को, है ना, कैरिंग वैल्यू 100 था, asset was actually sold for 80, बेचा 80 में, कैरिंग वैल्यू 100 था तो लॉस में बेचा। How should A account for the sale of joint operation? अब ये सेल को कैसे बुक करेगा? अब मेरी बात ध्यान से सुनना, जब आप सेल करते हो ना तो आप 100% सेल रिकॉर्ड नहीं कर सकते। क्यों? अगर आप 100% सेल रिकॉर्ड करोगे फिर 60% आप ही का हिस्सा है, तो 60% आप वापस से अपने बुक्स में रिकॉर्ड करने वाले हो। ऐसा क्यों? आपने सेल किया 100%, तो पहले ये असेट सेल होने के बाद जॉइंट ऑपरेशन में दिखेगा, जॉइंट ऑपरेशन में दिखने के बाद ए अपना 60% वापस से री रिकॉर्ड करने वाला है। तो आइडियली आपने सेल 100% किया ही नहीं है, 100% सेल करने के बाद 60% वापस से रिकॉर्ड कर लोगे, तो आइडियली आपने सेल सिर्फ और सिर्फ 40% का किया हुआ है। तो आप सिर्फ 40% की सेल रिकॉर्ड करते हो इस केस में, ध्यान रखना। तो सॉल्व कैसे करना है देख लो, मैंने यहाँ पूरा अच्छी तरीके से बताया हुआ है, देख लो। जैसे पहले बिफोर सेल ए के पास 100% था, बराबर। आफ्टर सेल जॉइंट ऑपरेशन के पास असेट आएगा, उसमें 60% ए वापस से रिकॉर्ड कर लेगा। तो इफेक्टिवली सेल सिर्फ 40% का हुआ है, इफेक्टिव सेल सिर्फ 40% का हुआ है। क्यों? 100% बेचा, 60% वापस से रिकॉर्ड कर लिया, तो बचा कितना? सिर्फ 40%। तो आपने 40% ही बेचा है, तो उसकी 40% की एंट्री मारने का, तो असेट बाहर जाएगा कैरिंग अमाउंट के ऊपर, पैसा रिकॉर्ड करोगे 80 के हिसाब से 40% का, डिफरेंस जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। ये क्वेश्चन नंबर 23 था। फिर आता है क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 में पता है क्या होता है? क्वेश्चन नंबर 24 के अंदर होता है बस ये है कि परचेस किया है, यहां ए ने सेल किया था ना जॉइंट ऑपरेशन को, इस वाले में ए ने परचेस किया है जॉइंट ऑपरेशन से, बराबर। तो अब कैसा हो रहा है, पहले ये असेट जॉइंट ऑपरेशन के पास था 100%, तो पहले से ए के बुक्स में 60% दिख ही रहा था। अब ए ने ये पूरा असेट परचेज कर लिया, तो ए के बुक्स में 60% के बदले अब 100% दिखेगा। मतलब इफेक्टिवली ए ने कितना परचेज किया? इफेक्टिवली ए ने सिर्फ 40% परचेज किया, बराबर। तो आप सिर्फ 40% परचेज की एंट्री मारोगे, परचेज पे कोई गेन लॉस नहीं होता है, तो जितना भी आपने पे किया वो आपकी कॉस्ट हो जाएगी, ध्यान रखना, ठीक है। तो इसका हिंट क्या हुआ, 23 और 24 वाले का हिंट क्या हो गया? हिंट ये हुआ कि जब एक पार्टी अपने ही ऑपरेशन के साथ सेल परचेज करता है तो जितना उसका स्टेक है, उसका स्टेक 60% था ना, तो उसके स्टेक जितना सेल परचेज रिकॉर्ड नहीं करने का, सिर्फ जो अदर पार्टी का स्टेक है उतना ही सेल परचेज रिकॉर्ड करने का, बस सिंपल। ये आपको हिंट मैंने यहां लिखा के दिया हुआ था, खत्म हो गया वाला पार्ट। तो मैंने जॉइंट जॉइंट अरेंजमेंट में तीन टाइप के क्वेश्चन बताए, एक क्वेश्चन 23 24 है ना, उसके बाद क्वेश्चन 25 और उसके बाद ये डेफिनेशन चेक करने वाला क्वेश्चन, दैट इज आरटीपी का मई 22 क्वेश्चन नंबर 2। क्लियर, ध्यान रखना। उसके अलावा एक क्वेश्चन मैं ऑलरेडी आपको बता चुका, याद है 103 और ट्रिपल वन का एक क्वेश्चन था जो अपन ने 103 में डिस्कस किया था, जो मैंने बताया था, है ना, तो वो वाला क्वेश्चन ऑलरेडी बता चुका, तो वो तो ठीक है। Is this clear to everyone क्या? अरे यस और नो? यस, शानदार, मेरे ख्याल से मजा आ गया एकदम अपने को, ठीक है। चलो आगे बढ़े, आगे बढ़ जाते हैं। अब 28 की बारी। 28 में देखो आपको है ना दो टाइप के क्वेश्चन करने होते हैं, मैं बताता हूं वैसे करके जाना 28 के अंदर, ठीक है क्या? 28 के अंदर दो टाइप के क्वेश्चन ही है, एक है अपना इक्विटी मेथड, ठीक है, एक है अपना इक्विटी मेथड जो पिछले बार आया था, ठीक है, फिर भी आपको रिवाइज कराऊंगा ये। और सही बोला आपने, एक, एक है अपना लॉस मेकिंग एसोसिएट्स, ये हाँ, ये, ये अपने को है ना दो ध्यान रखना है, ठीक है, इक्विटी मेथड और लॉस मेकिंग एसोसिएट्स। तो फटाफट से आपको इसका रिवीजन शुरू करवा दूं, चलो शुरू करते हैं। We are starting in 3 2 1 and go. सबसे पहला when we talk about investment in associate and JV. अभी देखो जेवी याद है, जॉइंट वेंचर अपन ने डिफाइन किया ट्रिपल वन के अंदर, इसको अपन ने डिफाइन किया था ट्रिपल वन के अंदर, लेकिन इसका जो अकाउंटिंग है वो अकाउंटिंग किधर कवर्ड है, 28 के अंदर कवर्ड है, ध्यान रखना, ठीक है। उसके अलावा एसोसिएट क्या होता है, अगर आपका किसी भी कंपनी में सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस है, ये वर्ड याद रखो सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस, दैट मींस 20% से लेकर 50% तक स्टेक, उसको बोलते हैं सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस। अगर ये है तो आपकी बन जाती है एसोसिएट, ठीक है, ये ध्यान रखना। अब एसोसिएट है तो आप है ना एसएफएस और सीएफएस दोनों बनाते हो। एसएफएस में आप इन्वेस्टमेंट दिखाते हो, यू शो इन्वेस्टमेंट, एसएफएस में दिखाते हो इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट वगैरह। एज पर 27 आप दिखाते हो या तो कॉस्ट पे या फिर फेयर वैल्यू पे। बट 28 में क्या करोगे आप, 28 के अंदर भी आप इन्वेस्टमेंट ही दिखाओगे, 28 में भी आप दिखाओगे investment in associate only, but ये इन्वेस्टमेंट कौन से वैल्यू पे दिखेगी, ये वैल्यू निकलती है एज पर इक्विटी मेथड। तो इक्विटी मेथड है क्या, basically it is nothing but a valuation technique, it is nothing but a measurement criteria, मतलब मेजरमेंट करने का तरीका है वो इक्विटी मेथड। कि आप कौन से वैल्यू पे दिखाओगे वो इक्विटी मेथड सिखाता है आपको, बराबर ये वाला पार्ट। तो इक्विटी मेथड का मैंने एक शानदार आपके लिए समरी फॉर्मेट बना रखा है, तो अपन उसको रिफर करेंगे, एकदम मजा आ जाएगा तुमको। आ जाओ, तो देख लो कैसे निकलता है इक्विटी मेथड के अंदर। देखो मैंने ना एक बढ़िया सा वो बनाया था आपके लिए एग्जाम्पल, तो अपन ये एग्जाम्पल करेंगे ना तो आईसीएआई के सारे क्वेश्चन इसके अंदर कवर हो जाएंगे। तो ये एग्जाम्पल करके दो चार क्वेश्चन बताऊंगा, वो करने का क-, पूरा कवर हो जाएगा। सुनना, बोलते अपने पास 20% स्टेक था मुक्कू के अंदर, 100 लैक्स में परचेज किया था। जिस दिन अपन एक्वायर किया उस दिन मुक्कू के आईने का book value was 200, fair value was 250। Difference between book value and fair value was due to a PP, जिसका लाइफ कितना बचा है, जिसका लाइफ बचा है 5 इयर्स। ड्यूरिंग द ईयर मुक्कू, मुक्कू मतलब associate, earned a profit of 50 lakhs. Also Mukku earned a profit of 30 lakhs in OCI, है ना। डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट किया 10 लैक्स, उसके अलावा गुड्स बेचा 10 लैक्स का 15 लाख में, तो यूआरपी वगैरह भी है। अब करे क्या, सुनना मेरी बात ध्यान से। तो आपने जो 25% एक्वायर किया, सबसे पहले डे 1 पे आपको निकालना होता है गुडविल या जीबीपी, गुडविल कैपिटल रिजर्व निकालना होता है आपको, ठीक है, ध्यान रखना।
अभी गुडविल वगैरह एसोसिएट वाले केस में आप कभी भी कभी भी रिकॉर्ड नहीं करते हो, इट इज ओनली डिस्क्लोज्ड, आप सिर्फ निकालते हो उसको, ठीक है। आपने जो इन्वेस्टमेंट किया ना 100 लाख का, इट इंक्लूड्स गुडविल, ठीक है, ध्यान रखना। तो आप निकालोगे पीसी 25%, यहाँ एनसीआई वगैरह नहीं होता है, एसोसिएट अपन खुद एनसीआई इधर, बराबर। तो जितना भी आपका स्टेक है उतना आईएनए लो, फेयर वैल्यू वाला, तो फेयर वैल्यू वाला आईएनए का 25% कंसिडर करोगे, ठीक है, तो वो आएगा 62.5, तो गुडविल आएगा 37.5, ओनली डिस्क्लोज, कभी रिकॉर्ड मत करना उसको, पहला चीज। सेकंड चीज, तो आप डे वन पे इन्वेस्टमेंट को रिकॉर्ड करोगे अपने कॉस्ट के ऊपर, जितना आपने पे किया 100 लाख रुपीज। अब इसमें एक एक इफेक्ट देते हुए चलना, क्या क्या इफेक्ट दोगे। सबसे पहला, आपने जो आईएनए एक्वायर किया 50 लैक्स में एक्वायर, सॉरी 250 में एक्वायर किया, फेयर वैल्यू पे एक्वायर किया, फेयर वैल्यू दिया हुआ है आपको, उसको रिकॉर्ड नहीं करना है आपको। ये जो डिफरेंस था 50 का जो डिफरेंस है, it is because of a PP जिसका लाइफ बचा है 5 इयर्स। तो इससे, इसकी वजह से क्या आता है, इसकी वजह से आता है एक्सेस डेप्रीसिएशन, बराबर क्या। तो आप निकालोगे एक्सेस डेप्रीसिएशन कितना आता है और वो उसका इफेक्ट आप दोगे इक्विटी मेथड के अंदर। मैं मतलब मैं बोल दूं जो सीएफएस में अपन पोस्ट वाले कॉलम में इफेक्ट देते हैं, पोस्ट वाले कॉलम में वो अपने को इफेक्ट देने का है, बराबर। तो आपका जो भी इंक्रीज था 50 lakhs into 1 year divide by 5 years, 1 year क्योंकि एक साल करंट ईयर में एक ही साल है। अब आप जितना भी रिकॉर्ड करोगे, एक बात का कसम खा लेना, ऐसे गॉड प्रॉमिस, ऐसे कसम खाओ, ओले मिला बाबू कसम खाएगा, क्या कसम खाएगा कि हम जो भी रिकॉर्ड करेंगे सिर्फ अपने हिस्से जितना रिकॉर्ड करेंगे, सिर्फ अपने स्टेक जितना रिकॉर्ड करेंगे। तो इसमें वन बाय फाइव करेंगे इंटू ट्वेंटी फाइव परसेंट, जो अपना स्टेक है उतना ही, बराबर। पहला तो डेप्रिसिएशन इज एक्सपेंस, तो माइनस करने का। उसके अलावा सब्सिड वो एसोसिएट ने प्रॉफिट कमाया, उसने प्रॉफिट कमाया, मैं अपने प्रॉफिट एंड लॉस में रिकॉर्ड करेगा, बराबर। तो मैं ऐड करेगा ये प्रॉफिट। उसके अलावा एसोसिएट ने ओसीआई वाला प्रॉफिट कमाया तो मैं भी रिकॉर्ड करेगा। अब एक बात ध्यान रखना, अगर एसोसिएट ने कोई प्रॉफिट कमाया प्रॉफिट एंड लॉस में तो सीएफएस में भी हम उसको प्रॉफिट एंड लॉस में रिकॉर्ड करते हैं। अगर एसोसिएट ने कोई प्रॉफिट कमाया ओसीआई का तो सीएफएस के अंदर भी हम उसको ओसीआई में रिकॉर्ड करते हैं। बस इतना आपको ध्यान रखना है। तो एसोसिएट के पीएनएल का प्रॉफिट मैं रिकॉर्ड करूंगा, एसोसिएट के ओसीआई का प्रॉफिट मैं रिकॉर्ड करूंगा। उसके अलावा जब एसोसिएट डिविडेंड बांटता है तो इसको आपको माइनस करना होता है, अपना हिस्सा जितना माइनस कर देना, तो 10 लाख इंटू 25% आप माइनस करोगे। उसके अलावा यूआरपी भी एलिमिनेट करनी होती है। अब यहां जिसने भी इसको बेचा रहेगा अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम दोनों केस में माइनस करना ही होता है आपको। तो कितना यूआरपी था, 10 का बेचा 15 में, तो 5 लाख का यूआरपी, उसमें अपना हिस्सा, तो वो कर देना माइनस, 5 लाख इंटू 25% कर देना माइनस, आपको मिलेगा इन्वेस्टमेंट का value as per equity method. अब ये क्यू, क्यू का मैं बात नहीं कर रहा, ठीक है, I am not going to the logics, मैं आपको सिर्फ रिवाइज कर रहा हूं फटाफट से, आपको समझा। तो फॉर्मेटिंग ऐसा ही है, डे 1 की cost less excess depreciation, add the share of profit, less dividend, less URP, खत्म। ये इक्विटी मेथड में आपके सारे क्वेश्चन बन जाएंगे, ठीक है, एक बात का आप ध्यान रखना। तो अभी है ना जो जो क्वेश्चंस करने, ये इक्विटी मेथड है। और फिर आता है loss making associates. Loss making associates आपको डायरेक्टली क्वेश्चन से बता दूंगा, ठीक है। चलो आ जाओ, तो अभी अपन डायरेक्टली क्वेश्चंस पे आते हैं। इसके ऊपर IND AS 28 में डायरेक्टली आते हैं क्वेश्चंस के ऊपर। तो मेरे क्वेश्चंस ये रहे, तो जो जो अच्छे अच्छे क्वेश्चन है बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है। हम्म, एक क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व थर्टीन है, ये अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम के ऊपर है, इतने क्रिटिकल नहीं है, लेकिन एक बार रेफर जरूर कर लेना, ठीक है। थर्टीन वाला स्पेसिफिकली एक बार से रेफर कर लेना इसको, पहले किया हुआ है तो रेफर करना, नहीं किया हुआ तो ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सेम अप्लाइज टू फोर्टीन, थर्टीन और फोर्टीन पहले एक बार किया हुआ रहेगा तो रेफर कर लेना, ठीक है। वो एक्चुअली इक्विटी मेथड वगैरह पे नहीं है, वो दो अलग इसके ऊपर है, पॉइंट के ऊपर, एक बार रेफर कर लेना उसको। अब आते हैं अपना इलस्ट्रेशन नंबर फिफ्टीन, ये लॉस मेकिंग एसोसिएट्स का है, ये मैं कराऊंगा आपको रिवाइज। पहले इक्विटी मेथड वाले क्वेश्चन करवा देता हूं आपको, ठीक है। आ जाओ इक्विटी मेथड पे। हाँ ये देखो, जैसे ये क्वेश्चन है, आपको एक क्वेश्चन कराऊंगा, आपको समझेगा कि मेरे वाले एग्जाम्पल में सब कवर हो गया था। जैसे फॉर एग्जाम्पल अपन ने कितना एक्वायर किया है, थर्टी फाइव परसेंट एक्वायर किया है। कितने में एक्वायर किया है, फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव में एक्वायर किया है, बराबर। तो अपन फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव रिकॉर्ड करते हैं। डे वन पे सिर्फ गुडविल का कंप्यूटेशन करने का, उसको रिकॉर्ड मत करना गुडविल को, बोलने का डे वन की कॉस्ट में इट इज ऑलरेडी इंक्लूडेड। तो कंप्यूट कैसे करो गुडविल वगैरह, आपने इतना पीसी पे किया है, आईएनए का फेयर वैल्यू इतना है, तो आईएनए का आप थर्टी फाइव परसेंट निकालो पहले। आईएनए का वन लाख सॉरी वन करोड़ टेन लैक्स का थर्टी फाइव परसेंट कितना आता है, थर्टी एट पॉइंट फाइव लैक्स आता है इतना आपको। कंपेयर करो फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव से, आपको गुड्डू मिलेगा। गुड्डू कितना आता है, nine lakhs. Very good answer Sanket. तो नाइन लैक्स आया आपको गुड्डू, यस। तो देखो गुड्डू रिकॉर्ड मत करना, सिर्फ निकाल के दिखाने का, उसको बोलने का ये देख मेरे को आता है गुड्डू निकालने को। आगे very good Pranav, very good Ritesh, very good Harshita, very good. आगे बढ़ जाए, यस। अब इन्वेस्टमेंट कॉस्ट पे आपने दिखाया और क्या क्या इफेक्ट देंगे, तो बोलता है पीपीई का वजह से ये डिफरेंस था ट्वेंटी लैक्स का, लाइफ टेन ईयर्स, तो वो एक्सेस डेप्रिसिएशन माइनस करना पड़ेगा, तो ट्वेंटी लैक्स डिवाइड बाय टेन बराबर इंटू जितना अपना हिस्सा है वो थर्टी फाइव परसेंट, तो कितना आएगा आपको सेवेंटी थाउजेंड, तो माइनस करेंगे सेवेंटी थाउजेंड पहला। उसके अलावा और क्या है, और बोलता है कि उसने कमाया प्रॉफिट, तो इसमें अपना हिस्सा थर्टी फाइव परसेंट ऐड करेंगे, बराबर। डिविडेंड पे किया थर्टी फाइव परसेंट लेस करेंगे, और ओसीआई का प्रॉफिट है, उसने ओसीआई का प्रॉफिट कमाया, मैं भी अपने ओसीआई में रिकॉर्ड करेगा, तो थर्टी फाइव परसेंट ऐड करेंगे, बराबर, सिंपल। तो इसका थर्टी फाइव परसेंट जो भी आएगा वो ऐड, इसका थर्टी फाइव परसेंट लेस, इसका थर्टी फाइव परसेंट ऐड, खत्म कहानी। मजा आ गया। देखो इसमें यूआरपी नहीं था, मेरे एग्जाम्पल के अंदर यूआरपी भी लिया था मैंने, तो करके जाने वाला क्वेश्चन, ठीक है। उसके अलावा ये क्वेश्चन कर लिया तो काफी है। एक और है क्वेश्चन नंबर वन, ये भी सेम है, इसमें से इनके यूआरपी का अमाउंट गलत है, तो मुझे ऐसा लगता है कि जो अमाउंट गलत है वो उसका है ना, एग्जाम में पूछना थोड़ा डिफिकल्ट है, बट ठीक है करके चले जाना उसको भी, वो भी सेम है इक्विटी मेथड वाला। अब इक्विटी मेथड में और करने का जरूरत नहीं है, मेरा वाला जो एग्जाम्पल है वो करोगे आपका पूरा कवर हो जाता है, ठीक है। मेन अभी आते हैं ये वाले क्वेश्चन पे, और मैं बताऊं कि नवंबर ट्वेंटी टू में इक्विटी मेथड आ चुका, ठीक है, तो उसका चांस थोड़े कम है। मेन आपको ये क्वेश्चन पे आना, दैट इज इलस्ट्रेशन नंबर फिफ्टीन, और वो है ये वाला लॉस मेकिंग एसोसिएट्स।
बराबर, एकदम शानदार क्वेश्चन है ये वाला लॉस मेकिंग एसोसिएट्स का। आपको मतलब ये अगर 28 से कुछ पूछना है उनको तो ये वो पूछ सकते हैं, ठीक है। और कुछ मेरे को लगता नहीं 28 से उन लोग पूछ सकते हैं। अब इसमें होता क्या सुनना, इसमें एक सिंपल सा लॉजिक आपको लगाना है। जब आपके पास कोई एसोसिएट में इन्वेस्टमेंट है तो जब एसोसिएट प्रॉफिट कमाता है तो अपना इन्वेस्टमेंट का वैल्यू बढ़ता है। वैसे ही जब एसोसिएट लॉस कमाता है तो अपने इक्विटी इन्वेस्टमेंट का वैल्यू गिरता है, ये आपको पता है, ठीक है। अब क्या हो गया, सपोज आपके इन्वेस्टमेंट का वैल्यू 10 लाख रुपया था और आपको जो लॉस एलोकेट हुआ वो लेट्स से 15 लाख लॉस एलोकेट हुआ, तो आपका इक्विटी इन्वेस्टमेंट नेगेटिव नहीं हो सकता, बराबर। तो जो एक्सेस 5 का लॉस है अब वो किधर एलोकेट करेंगे, तो इसी एसोसिएट में आपके पास जो प्रेफरेंस शेयर्स है और जो लॉन्ग टर्म लोन है उसमें आप एलोकेट कर सकते हो। इसी एसोसिएट में जो आपके पास प्रेफरेंस शेयर्स है और लॉन्ग टर्म लोन है आप उसमें एलोकेट कर सकते हो, बराबर, उसमें एलोकेट करना पड़ता है। अब कैसे कैसे एलोकेट करोगे, तो पहले आप प्रेफरेंस शेयर में एलोकेट करोगे, फिर जो बचता है वो लॉन्ग टर्म लोन में एलोकेट करोगे। ये के अंदर रेशियो ऑफ कैरिंग आउट मत बोलना, ठीक है। ये बेसिक आइडिया आया आपको। अब मैं आपको बता दूं क्वेश्चन में क्या था। बोलता है अपने पास है इक्विटी शेयर्स 10 लाख, preference shares 5 lakhs, long term loan 3 lakhs, ठीक है। उसके बाद अच्छा एक और चीज, एक्चुअली ये जो प्रेफरेंस शेयर और लॉन्ग टर्म लोन है ये इसी एसोसिएट के अंदर है, लेकिन इनके ऊपर एप्लीकेबल होता है IND AS 109 पहले। तो इनमें अगर कुछ एलोकेट करना होगा तो पहले 109 का गेन लॉस एलोकेट करना, फिर इनके अंदर जो भी 28 वाला गेन लॉस है वो एलोकेट करना, ध्यान रखना, ठीक है। आगे अब वो बोलता है अपने को प्रेफरेंस के ऊपर जो भी गेन लॉस है वो दिया हुआ है, लॉन्ग टर्म लोन के ऊपर जो भी गेन लॉस है वो दिया हुआ है, है ना। उसके अलावा एंटिटी शेयर, एंटिटी शेयर और प्रॉफिट लॉस ऑफ एसोसिएट, ऑलरेडी एंटिटी का शेयर ऑफ प्रॉफिट लॉस दिया हुआ है, इसका मतलब this is already 25%, this is already, this is already 25%, बराबर। ये एंटिटी शेयर है, मतलब इस प्रॉफिट लॉस का 25% मत करने बैठ जाना, ये ऑलरेडी एंटिटी का शेयर है, ये ऑलरेडी 25% करके दिया आपको, ध्यान रखना। अब कैसे करोगे सुन लो। तो है ना, इसका एक फॉर्मेटिंग है एकदम सिंपल सा, आपको मैं दिखाता हूँ फॉर्मेटिंग कैसा है, इधर आ जाओ। देखो फॉर एग्जाम्पल, अब देख लो कैसे करना है। अपने ये तीनों इन्वे-, अपने लिए इन्वेस्टमेंट होता है, ठीक है, ये अपने लिए इन्वेस्टमेंट होता है, ये पेरेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इन्वेस्टमेंट एसोसिएट के अंदर। तो अपने पास इन्वेस्टमेंट इक्विटी में था, इन्वेस्टमेंट प्रेफरेंस में था, इन्वेस्टमेंट लॉन्ग टर्म लोन में था, 10, 5 और 3 का इन्वेस्टमेंट था, ठीक है। तो पहले प्रेफरेंस और लॉन्ग टर्म लोन वाले को जो भी IND AS 109 का गेन लॉस है वो एलोकेट कर दो। तो प्रेफरेंस में एलोकेट किया, लॉन्ग टर्म लोन में एलोकेट किया, ठीक है। बैलेंस आपको मिलेगा आफ्टर 109 का लो-, गेन लॉस, ठीक है। अब आता है 28, तो 28 का टोटल लॉस पहले साल में था 16 लैक्स, आपको याद रहेगा। तो पहले साल में it was how much, it was 16 lakhs. तो अभी इक्विटी का बैलेंस तो 10 लैक्स ही है सिर्फ, तो 10 लाख इक्विटी में जाएगा, इक्विटी जीरो हो गया।
अब अगला बारी पता है किसका आता है? अगला बारी आता है प्रेफरेंस वाले का। परफेक्ट आंसर। तो प्रेफरेंस में बाकी लॉस एलोकेट करने का। उसके बाद अगला बारी पता है किसका आता है? उसके बाद अगला बारी आता है लॉन्ग टर्म लोन वाले का। तो जो बचा कुचा लॉस है वो लॉन्ग टर्म लोन में एलोकेट करने का। ये करने के बाद इक्विटी हो गया जीरो, प्रेफरेंस हो गया जीरो, लॉन्ग टर्म लोन हो गया वन लाख। ठीक है, अच्छा, तो ये अपन ने इस तरीके से लॉस एलोकेट किया, सबको समझा पहला वाला यार, ठीक है। फिर आता है सेकंड ईयर में इक्विटी प्रेफरेंस जीरो जीरो हो चुका है, लॉन्ग टर्म लोन वन लाख दिख रहा है। अब हुआ प्रॉब्लम एक हो गई, एक प्रॉब्लम पता है क्या आएगी ईयर टू के अंदर, प्रेफरेंस वाले का वन जीरो नाइन में लॉस आ गया नेगेटिव फिफ्टी थाउजेंड। अब प्रेफरेंस वाला तो खुद, खुद नंगा पुंगा घूम रहा है, वो, वो खुद ही नील हो चुका है, वो क्या लॉस एलोकेट करेगा अपना खुद का, तो इसलिए वो जाता है इक्विटी वाले के पास, इक्विटी वाले को बोलता है कि भाई मैंने तुमको जो फोर पॉइंट फाइव लॉस की हेल्प की थी ना, उसमें से फिफ्टी थाउजेंड के लॉस की मैं रिवर्सल मार रहा हूं। तो आइडियली जितना उसने फोर पॉइंट फाइव लाख का हेल्प किया था उसमें से फिफ्टी थाउजेंड वो कर देगा रिवर्स, ताकि उसका बैलेंस जीरो हो जाए। ठीक है, इसका मतलब अगर मैं आपसे पूछूं ईयर वन और टू मिलाकर प्रेफरेंस वाले ने कितना हेल्प किया इक्विटी को, तो आप फोर पॉइंट फाइव लाख की हेल्प मत बोलना, आप बोलना सिर्फ फोर लाख का हेल्प किया। क्यों? फोर पॉइंट फाइव लाख का हेल्प किया, चमड़ मार के फाइव फिफ्टी थाउजेंड वापस ले लिया, तो नेट में हेल्प सिर्फ फोर लाख का किया है। उसके अलावा करंट ईयर में भी इक्विटी वाले को लॉस हुआ है टू लाख का। अब इक्विटी वाला खुद ही ठंडंग गोपाल बन के बैठा है, प्रेफरेंस वाला भी ठंडंग गोपाल है, तो बचता है लॉन्ग टर्म लोन वाला। अब लॉन्ग टर्म लोन वाला सिर्फ वन लाख जितना है, तो ये भी मैक्सिमम नील ही हो सकता है, तो वन लाख का लॉस ही एलोकेट कर पाएंगे। तो इस केस में सेकेंड ईयर में एक तो वन लाख का लॉस बेयर किया और फिफ्टी थाउजेंड का पिछला लॉस रिवर्स किया, तो नेट नेट में करंट ईयर में आपने सिर्फ फिफ्टी का ही लॉस बेयर किया है। तो अनरिकग्नाइज लॉस कितना रह गया, जब टू लाख में से आपने करंट ईयर में नेट नेट में फिफ्टी का ही लॉस बेयर किया है, तो one point five lakhs unrecognised loss रह गया, मतलब ये अपन एलोकेट ही नहीं कर पाए किसी को। फिर ईयर थ्री वगैरह सिंपल है। फिर आप ईयर थ्री में आओगे, ईयर थ्री में जब आते हो तो ईयर थ्री में वन जीरो नाइन में गेन हो गया प्रेफरेंस और लॉन्ग टर्म लोन वाले को, ठीक है, तो आपका बैलेंस ये हो गया। अब ट्वेंटी एट में ईयर थ्री में कुछ भी नहीं है, लेकिन मैं बोलूं पुराना लॉस पड़ा है वो एलोकेट करना पड़ेगा इन दोनों के अंदर, तो पुराना लॉस आप एलोकेट करोगे वापस सब जीरो हो गया, ठीक है, जैसे थोड़ा पैसा आया नहीं कि वापस जीरो जाते हैं इन लोग। आगे ईयर फोर तीनों जीरो है, वन जीरो नाइन का प्रॉफिट होता है इसके अंदर, तो ये इतना बच जाता है। अब आता है कयामत की रात, दस लाख का हो गया इक्विटी वाले को प्रॉफिट। अब ये प्रॉफिट पूरा इक्विटी वाला नहीं खाएगा, पहले जिसने इक्विटी वालों की मदद की थी उनको पहले बांटना पड़ेगा। तो वो कौन है? पहले लॉन्ग टर्म लोन वाले को मिलेगा, फिर प्रेफरेंस वाले को मिलेगा। तो जितना मदद किया था उतना देना पड़ेगा। जैसे लॉन्ग टर्म लोन वाले ने कितना हेल्प किया था, तो पहले वन पॉइंट फाइव लाख का हेल्प किया, फिर वन लाख का हेल्प किया और फिर फिफ्टी का हेल्प किया, तो टोटल मेरे ख्याल से one point five plus one, two point five plus fifty, three lakh का हेल्प किया, तो थ्री लाख दिया लॉन्ग टर्म लोन वाले को। अच्छा, प्रेफरेंस वाले ने कितना हेल्प किया? प्रेफरेंस वाले ने पहले फोर पॉइंट फाइव का हेल्प किया, फिर फिफ्टी का रिवर्सल मार लिया, तो नेट फोर का हेल्प किया, और यहाँ वन लाख का हेल्प किया, तो पांच लाख का हेल्प किया, तो पांच लाख फिर अपन देंगे प्रेफरेंस वालों को, और बचा हुआ फिर मिलेगा इक्विटी वालों को।
बराबर। और फिफ्थ ईयर से जो भी प्रॉफिट होएगा वो सिर्फ इक्विटी वालों का होगा, क्योंकि जिसने भी इक्विटी की मदद की थी उसको वो पैसा ऑलरेडी दे चुका, तो इक्विटी वालों का प्रॉफिट हो जाएगा। ध्यान रखना, इस क्वेश्चन की राइटिंग प्रैक्टिस करके जाना भाई, बहुत जरूरी है। इसका मतलब जब लॉस बेयर करने की बारी आएगी तो पहले इक्विटी में एलोकेट होता है, इक्विटी नील होने के बाद फिर प्रेफरेंस बेयर करता है, फिर लॉन्ग टर्म लोन बेयर करता है। लेकिन जब बाद में प्रॉफिट होता है तो पहले लॉन्ग टर्म लोन को देना। ऐसा क्यों होता है? अरे वो लिक्विडेशन प्रोसीडिंग में ऐसे होता है ना, आउटसाइड लायबिलिटी को पहले मिलता है, फिर प्रेफरेंस को मिलता है, फिर इक्विटी वालों को मिलता है, ऐसा। क्लियर वाला पार्ट ये आपका था लॉस मेकिंग एसोसिएट। तो मैंने आपको जो दो रेलिवेंट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है वो टच करवाया आपको इसके अंदर मैंने, एक इक्विटी मेथड और एक लॉस मेकिंग एसोसिएट। तो 28 भी हो गया और ट्रिपल वन भी हो गया।